किसी को कहेंगे तुमने संपर्दाइक भासन दे दिया उसको फसाव यह सत्ता में बढ़े रहने के लिए अजहरी जैसे काफी लोगों को पकड़ सकते हैं अगर सब पर बराबर कारवाई होती तो मुसल्मान सम्माज यह नहीं कहता हम जेल बरवान दोलन करेंगे वह कहते इस करें भी बाकि बखवास करते हैं और यह कुछ रहा है आपको ठेकेदार कहते हैं हिंदू संपर्दाएका वह भी कारवाई नहीं हुई सरकार सत्ता में बने रहने के लिए इस तरह के खेल खेलती हैं और बदनाम होता सारा संपर्दाइए अब मालों कोई हिंदुतव के इसके लिए यह खुद जिम्यवार हैं वह सकता है इनकी राजनीति में इंदुतव की ठेकेदारी करने से बोलने से बक्वास बाजी करने से इनको बोट का फैदा होता तो इसलिए करते हैं मगर कानून को सब के साथ एक जैसा इलाज करना चाहिए नमस्कार दोस्तों पियाई वी चल में आपका स्वागात है मैं लली चोधरी आपको बता दूं जिस तरीके से सलमान अजहरी को जिस तरीके से जमानत मिल चुकी है इसी पर चर्चा कर लेते हैं सुप्रीम कोट के वकीर है हमारे साथ जिस हेट स्पीच मामले में उनको में फैसला होता है कोट करती है देश के किसी भी आदमी पर मुकदमा चले उसे चुप चाप उसको ट्रैल वह फेस करें और जमानत सब को मिलनी चाहिए क्योंकि बेल इजरूल यानि बेल लोगों को मिलना लोगों का अधिकार है यह कानून है यह फंडामेंटल राइट टु और कोट ने सही किया है क्योंकि अजहरी ने जो बात कही है अब पूरा कंटेस्ट में देखेगी कोट के पूरा बासन क्या था क्या वो कहना चाहते थे क्या वाकई यहां के किसी समुदाय को संपर्दाय को वह कुछ गलत कहना चाहते थे या किसी की बावना को उसे ठेस सबका अधिकार है और जमानत मिलनी चाहिए समय पे लोगों को मान ठेस है हानी है कुछ लोग ऐसे हैं जो सत्ता पक्स के नजदीक है आज के लोग और पूरा का पूरा समाज देश के लोग ने किवल मुसलिम इवन जो अपने आपको हिंदू कहते हैं वो लोग भी पढ़ते हैं बहुत सारी बगवास बाजी आती है जो ऐसे लोग हैं जिनको सत्ता पक्स का प्रोटेक्शन मिलता है अगर उन पर यह कारवाई होती तो अजहरी भी साइद इतनी बोलने की हिम्मत नहीं करता और एक बार तो यहां पर क्या हुआ एवन हाई कोट के जज को बदल बदल को पत्ति आरात और जश्टिस मुर्ली धर को उन्होंने किसी केस में कहा था एट स्पीच के मामले में किश्ट ठाकूर है क्या नाम उनका ठाकूर travelled उन्हुराक सिंग ठाकूर और बीजेपी जो दिली के सीएम थे उनके बैटे प्रवेश्वर्मा साब सिंग में बैटे इन यह लोगों का क्योंकि वो सरकार के नजदीक थे अच्номary हैं उनके हिलाब करने चाया तो पर यह काम हो जाता के लोग ना दूसरे संपर्दाय का बोलता उसके किलाब करवाई होती है यह कहने का भाना इस देश के नागरी को नहीं मिलना चाहिए अजरी ने जिस तरी के सा यह भासन दिया था कि कुट्टे का वक्त आएगा यह लोग कहने ते कि यह गलत है इसे वह कैसे भी है जो अपने आपको रिली नो और बेल मिलना अलग चीज़ है दोसिध होना अलग चीज़ है वो तो ट्रैल बताएगी ट्रेल में दोनों पार्टियां जी रहे हैं सारी बाते होंगी और जज अपने विवेक से फैंसला लेंगे लोग के अनुसार उनके उन्होंने गलत किया के नहीं किया मगर बात यह है देश में कोई भी इस तरह की बात कर और सबसे पहले तो इस मामलों में यह जो र कारवाई नहीं हुई कहीं लोग ऐसे हैं जो लगातार बकवास बाजी करते रहे तुन पर कारवाई नहीं होती इससे क्या होता है समाज में कहीं ना कहीं कोई ना कोई आदमी रियक्शन के रूप में कुछ बोल जाता है यह अगर उन्होंने बोला भी है सोचके तब यह एक इन सब लोगों पे किरपाद दरश्टी रखनी चाहिए एक समान। उन्हों को घ्रतार करने के बाद उन्हों ने ये कहा कि मैंने इसराइलियों पर ये बात कही थी यहूद्यों गोली करके। ये भी उन्होंने गलत कहा, यहुदी सारे यहुदी एक जैसे नहीं है, इसराइल के लोग तो खिलाप हैं लड़ाई के, वहां सरकार ऐसे होती हैं, सरकार सत्ता में बने रहने के लिए इस तरह के खेल खेलती हैं, और बदनाम होता सारा संपर्दाए, अब मालो कोई हिंदुत इस बाजी करने से इनको वोट का फैदा होता तो इसलिए करते हैं, मगर कानून को सब के साथ एक जैसा इलाज करना चाहिए, और पूरी मानौ जाती कहीं भी हो, चाहे इसराइल हो, चाहे कहीं भी हो, पूरी दुनिया के मैजोर्टी लोग युद नहीं चाहते, ये लोग, तीन तरह के लोग हैं, जो हमेशा सोशन करते हैं और युद तक ले जाते हैं लोगों को, वो कौन कोने तीन तरह के एंपाइर हैं सामराज्ये हैं, नमबर एक रिलिजियस एमपाइर, जिसमें चाहे अजहरी भी हो, चाहे और भी हो, जितने भी हिंदू के ठेकेदार हो, चा संपरदाइक सामराज्य है इसके चक्र में रहता ना मेरा कितने फोलोर होंगे कहीं आपने देखे होंगे हिंदू के या कुछ बाबा जेलों में पड़े हैं कितने लोग तालिया पीटते होंगी कोई रेपीष्ट है कोई कुछ है अभी भी आंद भागत उनके तालिया पीटत अभी होंगा ऐसी सारी कमपनिय के प्रोधा वह सारे के सारे लोग सोशन करते हैं सरकार उसमिल के सडियनतर करते हैं इस तीसरा है पॉलिटिकल कर रहे हैं और जो लोग इनके खिलाब बोलता है सही राय देता है उसको यह अपना दुस्मत समझते हैं किसी को कहेंगे तुमने संपर्दा एक भासन दे दिया उसको फसा हो यह सत्ता में बढ़े रहने के लिए अजरी जैसे काफी लोगों को पकड़ सकते हैं जो तरीके से सल मुसलमान लोग एक हत्रित होकर के उनकी रहाई की मांग करते हैं कि नहीं अगर नहीं पर कोई कारवाई कि तब जाके मुसलमान समाज को समुदाय को यह हुआ कि हमारे उपर कारवाई करते हैं अपने MP बक्वास करते हैं religious leader हिंदू बक्वास करते हैं उन पे कारवाई नहीं की उस बात का रोस है अगर उन पे कारवाई होती तो साइध अजरी भी ये ना बोल पाता अजरी ने ये बोला भी है और इस पे कारवाई होती तो मुसल्मान समाज फिर भी सामने नहीं आता मुसल्मान समाज कोई समाज बेवकूप समाज नहीं है सारे समाज सब कुछ देख रहे देश में क्या हो रहा है अगर सब पे बराबर कारवाई होती तो मुसल्मान समाज ये नहीं कहता हम जेल बरवान दोलन करेंगे वो कहते इसमें भी करो मगर क्योंकि उन्होंने देख लिया कि बाकी बगवास करते हैं उनके कारवाई नहीं होती और ये एक ने इस कुछ कहा है और ये कहा है मैंने इजराइल लिए कहा है और इस पर कारवाई हो रही है तो जानबुज के बेदभाव किया जा रहा है तो यह इस तरह समुदाई का कठा हूना मैं इसको अप्रिसेट करता हूं यह सही कहा समाज ने अगर इसको नहीं छोड़ा या इसको करोगे तो हम जेल बरवान दोलन करेंगे इसमें कोई बुराई होने चाहिए यहां का हर नागरिक पूरा देश भगत है हर नागरी को अपने देश से उतना ही प्यार है यह ठेका नहीं है कि यह भारत माता यह देश हिंदू ही इसके रखवाले हैं हर एक जो यहां का मिट्टी में पैदा हुआ है पला बड़ा है सब यहां के बेटे- करवाई नहीं होती है इसलिए मेरी पूरे समाज से यह विंती भी है नैकेवल मुस्लिम समाज से पूरे हिंदो समाज से भी क्रिश्चन और बौद सिख सभी लोगों से कि इन वकत में इलेक्शन का एक ऐसा माहूल है जहां पे सरकार पे आलड़ी बलेम है और वह इस तरह की खिलाब बढ़कना नहीं है जो प्रहना शांति का इसमें दान देने की बहुत जूर्थ है लेकिन सर एक तरीके से यह बात भी निकल करके आती है सरकार अपने विरोध में लोगों की बाते सुनना पसंद नहीं करती है दोजार चौबिस की तयारी है जो इस तरीके से कर रही यह सरकार कंट्री क्या है इसा लोग कहते है क्या लेखते है यह सई बात है और सिम्टिक्स में की तरब से आ रहा है जो कि कार्पुरेट एंपाइर खड़ा करना चारे हैं यहां आपायर के मालिक हैं वो लोग और तीसरे रिली,जिआ एंपाइर के लोग जो हिंदुो के ठेकेदार हैं उसी संदर में राम्मंदिर का द्रूप्यों करेने की कोशिस है वो रिलीजस एंपायर की तरह यूज़ करने की तीनों लोग सेडियंतरकारी लोग हैं तीनों लोग आपस में मिले हुए हैं देश को सावधान होने की जूरत है और सब को शांतिर भाईचारा बनाके अपने बैलिट पेपर से अपना फैंसला देने की जूरत है अगर आरूप से रहते हैं और जहें हैं बात की बाते ट्रेल समय लगता है सबी तरह को समय लगता शेरी है भाशन है वह कोई गलत नहीं मुझा अधालत रियर्ली जान बूआप काम करेगी और करती बात है मगर आज गल question mark court पे उठ रहे हैं question mark क्यों उठ जैसे राहूल के case में गुजरात की court पे question mark उठे वहां की district court पे उठे वहां के judge पे उठे वहां की high court पे उठे और supreme court ने इस तरह का comment भी किया और वहां की तो जिस judge ने फैंसला राहूल के खिलाप सुनाया था वो जज़ गैर कानूनी तरीके से परमोट भी कर दिया था जब सुप्रीम कोड को पता चला उसको वापिस बेचा उसकी परमोट केंसल की तो इस तरह कि लोगों को परमोट करना किसी को और किसी लालच में दे दे के गलत काम कराना यह सरकारों को काम नहीं है जो भी इसमें इन अगर वीडियो पसंद आई हो तो आपको लाइक सब्सक्राइब से जरूर कीजिएगा मैं प्यारबी से लड़ी चौत्री नमस्कार